अक्सर लोगों के मन में सवाल उठता है कि आखिर कीबोर्ड में दिये गए अल्फाबेट के अक्षर एक क्रम में क्यों नहीं है अगर आप भी ऐसा सुचते तो आज आप इसकी असली वज़ा जानेंगे दोस्तो आपने देखाऊंगे कि कीबोर्ड पर अक्षर A के बाद B नहीं बलकि SDF लिके होते हैं जबकि आम तोर पर अल्फाबेट की सीरीज में A के बाद B, C, D आता है इसके पीछे ये नहीं कि कीबोर्ड बनाने वाले को अक्षर नहीं मालूम थे बलकि टाइपरेटर से जुड़ी एक रिजमिंग चुपी है साल 1860 में लेतम शोल्स ने पहला टाइपरेटर बनाया था इस टाइपरेटर में उन्होंने अल्फाबेट के अक्षरो को क्रम में ही लिखा था हाला कि इसे बनाने के कुछ दिन बाद उन्हें पता चला कि क्रम को सीधर रखने से बटन जाम हो रहे इसमें उन्होंने E और I को पहली लाइन में और Z और X को नीचे वाली लाइन में सबसे कोने में सेट किया जिससे अक्षरो वाली पहली लाइन QWERTY को क्वेरिटी नाम दिया गया इसके बाद साल 1874 में रेमिंग्टन ने कई और कीबोर्ड बाजार में उतारे और बाद में टाइप रेटर की जगा कम्पूटर ने ले ली तो उनमें भी उगलियों की सहलत और अक्षरो के इसक्रम को ही अपना गया